खुबसूरत पहारियों के बीच उत्तर पुर्वी में बसा एक छोटा सा राज है नागा लेंड एक ऐसा राज जो देश की पर्था और मन्यता देश के अन राज्यों से बिलकुल अलग है प्राकिर्तिक सुंदर्ता के करन देश का स्विट्जर लेंड भी कहा जाता है ये धर्ती है बीनर्म लोगों की प्राकिर्तिक की सुंदर्य की किसानों की और अर्थभुत संस्किर्ति की दोस्तों आज हम आपको भारत का एक छोटा सा राज की रोचक जनकारी देने बाले हैं जो साइद आप नहीं जानते होंगे आपसे एक ही रिक्वेस्ट है वीडियो को अन तक जरूर देखें दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दू नागा लेंड की राजधानी कोहिमा है जबकि दिमापूर सबसे बरा सहर है दोस्तों छोटा राज होने की बज़े से यहां की जनसंख्या 19,80,000 है जो की अन राज के मुकाबले बहुत कम है नागा लेंड भरत का मात्रिक ऐसा राज्य है जिसकी जनसंख्या 2001 से लेकर 2011 के बीच में घटी है अजीब बात है है ना दोस्तों संस्किर्ती बिरासत भरी यहां हर्याली ही हर्याली है इसलिए नागा लेंड पर्यटकों के लिए जन्नत से कम नहीं है अगर आप नागा लेंड की यात्रा कर रहे हैं तो यहां की हर्याली खुसूरत बादियां मनमुहक सुर्य उदय और सुर्य अस्त आपकी यात्रा को और भी यादगार बना देंगे प्राकिर्ती में रूची रखने वाले लोगों के लिए नागा लेंड से अच्छी जगा क्या होगी यहां सोच से जएधे अधिक जन्जाती के लोग रहते हैं यहां के आदिवासी लोग अलग अलग तरह के भासा में बात करते हैं यही बज़ा है कि इस राज़िक में कोई एक भासा नहीं बोली जाती है दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगा कि बहुत से लोग किसी भासा में बोल कर बात ही नहीं करते हैं नागा लेंड की पहनावा भी अलग है यहां के लोग रंग विरंग चादर की तरह पहनते हैं यहां के लोग पेरों में करा भी पहनते हैं ताकि पेर पर चरने में दिक्कत ना हो दोस्तो नागा लेंड जितना सुंदर है उतना खतरनाक भी है यहां के कुछ जन जाती नर्भक्षी भी है इसलिए यहां कई इलाके ऐसे भी हैं जहां हम और आप नहीं जा सकते हैं दोस्तो नागा लेंड में कई ऐसे जानवार को भी खाये जाते हैं जो अनकिसी राज में नहीं खाये जाते हैं इस राज में कुत्ते का मंस भी खाये जाते हैं हैराउन करने वाली बात है दोस्तों है ना दोस्तों अगर आप सोच रहे हैं नागा लेंड के लोग बहुत पिछरे हुए हैं और ये छिक्षा में कमजोर होंगे तो आप बिल्कुल गलत सोच रहे हैं यहां की छिक्षा रेट 80 से बढ़कर 85 हो गया है जो कि भारत के कई अनरा से कई बहतर है फ्रेंड्स नागा लेंड की निर्ट और संस्किर्टी हर उस सब का महत पुर्ण कार्ज है यहां की जंजाती के लिए मुख्य अंग है यहां हर त्यहार पर दावत नाच गाना होता है दोस्तों नागा लेंड के लोग 80 फिषदी क्रीशी से जुरे हुए है हैरान की बात तो यह है यहां के लोग को सबजिक खना बिलकुल पसंद नहीं है यहां की अर्थ बिएस्था भी क्रीशी पर आधारित है दोस्तों कभी आप नागा लेंड घूमने गए हैं तो हमें क् में जरूर बता है इस एपिसोड में इतना ही अन तक देखने के लिए धन्यवाद